मैं आपका दोस्त अभयकुमार एक बढ़ फिर हाजीर हूँ आपके साथ एक नए वीडियो के साथ जुनोंने मेरा पुराना वीडियो देखा लाइक किया सब्सक्राइब किया ठेंक जिनों ने अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है प्लीज प्लीज आप इसको सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें ताकि मैं ज्यादा से ज्यादा वीडियो जो आप कमेंट करेंगे उस पर बना के आपके पास लेके आऊंगा ताकि आप उससे जितना भी हो सके आप फाइदा उठा सके इस बार का जो मेरा टॉपिक है वो हर एक जगह कंस्ट्रक्शन पर या कहीं भी वह इंप्लिमेंट होता है वह है PPE PPE का फूल फॉर्म क्या होता है प्रस्टनल प्रोटेक्टिव इकुपमेंट प्रस्टनल प्रोटेक्टिव इकुपमेंट खुद को बचाने का यंत्र कभी कभी में कोस्टन पूछा जाता है कि वह इस पीपी हमेशा यह कभी कभी यह कोश्टन आ भी जाता है कि वह इस पीपी उससे पहले कि हम आपको मैं यह बताऊ जितने भी कंस्ट्रक्शन साइड या कहीं भी जो से ignoring होते हैं यह जो अधर लोग होते हैं उनका यही मानना है कि कि से ROB आते हैं सेफ्टी वालों को देख़ो तो जो हालमेट सु जो गरा है उसको ठीक कर लो यही सेफ्टी वाले का डियुटी है नहीं पीपी इज जेनरली कहा जाता है कि पीपी इज लास्ट एस्टेप लास्ट एस्टेप ओफ हैजार्ड प्रोटेक्शन हैजार्ड प्रोटेक्शन जो हिरार्की अफ कॉंट्रोल है हैजार्की अफ कॉंट्रोल है जैसे कि हैजार्ड का जो लास्ट एस्टेप होता है वो होता है PPEs ठीक है, control का ये last step होता है PPEs, सबसे पहले elimination, substitution, reduction ये आपका करने के बाद आपका आता है PPEs, last step होता है आपको हजार्ड का control का, उसके बाद ही एक और आता है discipline, PPEs के बाद भी आता है discipline, अगर आप discipline नहीं रखते हो, तो PPEs का कोई मतलब या किसी भी चीज का कोई मतलब नहीं बनता है, ओके, तो PPEs का full form होता है personal protective equipment, मतलब खुद को बचाने का यह अंत्र, जो उसे use करेगा, अगर मैं use कर रहा हूं, अगर बाइक चला रहा हूं, या कहीं भी, अगर मैं helmet use कर रहा हूं, तो मुझे ही बचाएगा, किसी और को नहीं बचाएगा, इसलिए इसका नाम पड़ा PPEs, personal protective equipment, जैसे कि बारिस हो रहा है, तो बारिस, ये बारिस है, अगर कोई आदमी है, ठीक है, ठीक है, तो उसको बारिस के बुंदे, एक छाता जो है, ये जो चाता है, ये बारिस के बुंदों से छोटा सा थोड़ा सा बचा सकता है, पूरा नहीं बचाएगा, ये आपको पूरा नहीं बचाएगा, तो जस्ट बारिस की बुंदों से बचाने के लिए, तो slightly आपको PPEs क्या करता है, slightly आपको protect कर सकता है, लेकिन आपको पू करने के लिए तो पीपी इस दो कटेग्री में डिवाइड है तू कटेग्री में ठीक है एक है रेस्परेट्री एक है नॉन रेस्परेट्री तो हम लोग जनरली जितने भी साइट पे होते हैं वह बेसिकली पीपी इसको इसको कंसेडर करके चलते हैं नॉन रेस्परेट्री ठीक है रेस्परेट्री क्या होता है जो प्राण दायक जो प्राणों को बचाता है जो जिसके बगार हम सर्वाइव वहां पर नहीं कर सकते हैं उसे बोला जाता है रेस्परेट्री जो हमें सास लेने में हमें सहायक होता है उसे हम बोलते हैं respiratory जैसे कि आप माली जे confined space में काम कर रहे हैं या कहीं पानी में dive कर रहे हैं तो उस समय आपको क्या होता है SCBA जो हम cylinder use करते हैं उसे बोला जाता है respiratory पीपी ठीक है इसे बोला जाता है respiratory इसका full form होता है self content breathing operators self content breathing operators जो यह पीपी होता है वह हमारा प्राण दायक होता है जैसे कि आप कहीं केमिकल में काम कर रहे हैं तो केमिकल को उसमें क्या होता है canister कि जो canister होता है उसे हम बोलते है respiratory उसे बोलते हम respiratory और उसके अलावा उसके अलावा जितने भी होते हैं helmet shoes gloves चस्मा यह सारे जितने बाकी और जितने equipment होते हैं उसे बोला जाता है non respiratory जैसे कि हम हाड हेट यूज करते हैं helmet यूज कर रहे हैं reflector यूज कर रहे हैं चस्मा यूज कर रहे हैं non respiratory तो अगर आप से कोई पूछे कि वाट इस पीपी इस तो पीपी आपको बोलना है पीपी दे लास्टेप आफ है जाड प्रिवेंशन एंड पीपी कर डिवाइड इंटू डिवाइड इंटू कटेगरी कर रहे हैं